हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Crossed roller bearings के बारे में। क्या आप जानते हैं Crossed roller bearings क्या होता है, उसके अरेंजमेंट कैसे होते हैं, हम सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में और उस कितने टाइप्स के होते हैं वो भी जानेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। ऐसे ही मैकेनिकल इंजीनियरिंग फील्ड्स रिलेटेड वीडियोस मैं अपलोड करता रहता हूं। 1100 से भी ज़्यादा वीडियोस मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दिए हैं, आप जाकर देख सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। जैसा कि नाम से ही क्लियर है, Crossed roller bearing, यानी कि इसमें रोलर्स का जो अरेंजमेंट होता है वो क्रॉस्ड होता है। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, यहाँ पर रोलर की दो सीरीज़ है। पहली सीरीज़ का सिलेंड्रिकल हिस्सा पोर्शन आपको दिख रहा है और जो उसके अल्टरनेट में जो गोल गोल दिख रहे हैं राउंड राउंड, यानी कि उस रोलर का सर्कुलर पोर्शन आपको दिख रहा है। एनिमेटेड वीडियो के थ्रू आपको क्लियरली अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए अब समझते हैं इसके कंस्ट्रक्शंस को। ये देखिए, कुछ इस तरह से होता है इसका कंस्ट्रक्शन। ये इसका इनर रिंग है, है ना, ये इनर रिंग हो गया जो चौड़ा सा दिख रहा है। ये है इसका रोलर, है ना, यहाँ पे रोलर्स लगे हुए हैं जो कि क्रॉस पोजीशन में है अल्टरनेटली। ये स्पेसर है जो ग्रीन कलर का दिख रहा है वो, और ये आउटर रिंग है, दोनों आउटर रिंग है जो इस दोनों साइड में जो है वो आउटर रिंग्स हैं। तो कुछ इस तरह के अरेंजमेंट होता है। आप देख सकते हैं रोलर इस तरह से मूवमेंट करते हैं इसमें, है ना। तो इसमें पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट ज़्यादा मिलता है, मोर पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। देखिए कुछ इस तरह से रोलर्स लगे होते हैं क्रॉस में, और रोलर के इसी अरेंजमेंट को कहा जाता है एक्स अरेंजमेंट, है ना, क्योंकि एक्स शेप में रोलर्स जो हैं वो यहाँ पर अरेंज्ड होते हैं इस टाइप के बेयरिंग में, जिसे ही क्रॉस्ड भी कहा जाता है। और इस एक्स अरेंजमेंट की वजह से ये बेयरिंग्स जो है वो सपोर्ट कर पाते हैं एक्सियल फोर्सेस को दोनों डायरेक्शन में और रेडियल फोर्सेस को भी दोनों डायरेक्शन में, साथ में टिल्टिंग मूवमेंट लोड्स को भी और एनी कॉम्बिनेशन ऑफ लोड को भी ये बियर कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि सिंगल बियरिंग पोजीशन से बहुत सारे डिफरेंट पोजीशंस के लोड्स को ये ले सकते हैं और यही इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है इस टाइप के डिज़ाइन के बियरिंग्स का। तो जिस काम के लिए दो बियरिंग पोजीशंस की ज़रूरत पड़ती है वो इस सिंगल बियरिंग से हो जाता है, यही इसकी सबसे बड़ी खासियत है। तो इसमें अलग-अलग टाइप की सीरीज़ होती हैं। सबसे पहला सीरीज़ जो होता है वो C R B A series होता है। ये स्प्लिट आउटर रिंग टाइप होता है, यानी कि इसमें जो आउटर रिंग होता है वो स्प्लिट होता है और इसमें इनर रिंग रोटेट करता है, ठीक है।
दूसरा सीरीज होता है इसका C R B B series. इसमें क्या होता है, स्प्लिट इनर रिंग टाइप, यानी कि इनर रिंग जो होता है वो स्प्लिट होता है यहाँ पर और आउटर रिंग रोटेशन होता है इसमें। तीसरा सीरीज है C R B C series. तो जो C R B C series का होता है वो हाईली रिजिड टाइप होता है, इसमें बोथ इनर और आउटर रिंग रोटेट कर सकते हैं। C R B D series, इसमें इनर रिंग रोटेट होता है। सी आर बी ई, इसमें आइदर रिंग रोटेट्स होंगे, है ना। जबकि C R B X series जो होता है वो एक कस्टमाइज्ड सीरीज है जिसे कि बनाया जाता है एज पर कस्टमर रिक्वायरमेंट्स। तो फ्रेंड्स ये वीडियो थी हमारी Crossed Roller Bearings के ऊपर। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।